गोल्ड एक ऐसी चीज जो कि बहुत जादा इंपोर्टेंट है रियल लाइफ से लिकर हर एक गेम तक गोल्ड का जिक्र जरूर होता है कोई गोल्ड पहन रहा है कोई गोल्ड खा रहा है तो कोई अपनी गाड़ी गोल्ड की करवा दे रहा है और अगर गेम्स की बात करें तो अगर किसी की गोल्ड नहीं होती वैलोरेंट पबजी फ्रीफार कुछ भी उठा लो इससे कम रेंग वालों को नूब अगोशित कर दिया जाता है और माइंट्राफ में तो लोग गोल्ड के पीछे पढ़े ही है उल्टा जीटे फाइव में भी गोल्ड चूरा रहे हैं बट इसकावी पर रियालिटी शो आता था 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 ना गोल्ड रस उससे काफी जाता इंस्पारड है इसमें एकदम रियलेस्टिक तरीके से जैसे रियल लाइफ में गोल्ड लाया जाता है उस तरीके से गोल्ड माइन करना है और राइट गाइस तो यह मैं आ चुका हूं अपने इस प्यारे से होटेल के बाहर इस गाड़ी में बैट कर माइनिंग पर जाने के लिए बट गाइस एक बारी माइनिंग पर जाने से पहले आप लोग को इस जगह का नजारा दिखा देता हूं भाई इस टाइप की जगह न मुझे बहुत जादा अच्छी लगती है जहां पर प्रोसीजर पता करना होगा फिलाल यह है मैप जहां पर अभी मैं स्टे कर रहा हूं यह अपना होटेल है सामने दो घर है इस तरफ में यह एक फैक्टरी है बाकि राइट साइड में पूरा का पूरा बहुत बड़ा गाउं है या फिर कोई सिटी है और अगर देखा जाए म मुझे जाना होगा बैंक और बैंक जाकर मुझे एक जमीन रेंट पे खरीदनी है उसके बाद मुझे जाना है क्यूपमेंट स्टोर पे और वहां से कुछ चार पांच आइटम खरीदनी है जो कि माइनिंग में काम आने वाली है फिर मुझे सारा समान गाड़ी पे रखके औ यारे बहुत बढ़ी बात है यारे चल भी नेरी steering घूम रहा है बट गाड़ी स्टेरिण घूहाई आपनी आपकल आहरे स्टार्ट नहीं होगा ठीक है तो मुझे एक्स दबाना होगा गाड़ी का engine स्टार्ट करने के लिए लेटस गाड़ी स्टार्ट को गाड़ी उपर काम करके बैठें, अभी मैं समझ गया हूँ, मैंने गाड़ी की हैंडब्रेक हटा दिया है, अब गाड़ी जो है, प्रॉपर चल रहे हैं, यह काफी जदा सही है, फिलाल क्या पूरी FPP चलने वाली है, ओ, नाइस, हम लोग इसे टीपी में भी कर सकते हैं, वड़ाफट, रास्ते में एक पेड़ गिरा हुए, वाउ, मतलब कि मैंने गाड़ी, ओके, ओके, ओके ओके, लेफ्ट साइड में एक रास्ता है, शाथ से मुझे अपनी गाड़ी इभी यहां से लेकर जानी होगी, वाउ, अभी मुझे गाड़ी चलाने आगए है, तो रास्ते में करता फिर रहा हूं यहां पर लेट्स को बड़ा बड़ से मैप ओपन करते हैं और अगर देखा जाये तो मैं एक बहुत अच्छा शॉटकट लेकर आ गया हूं उस माउंटीन के बीच में से नाइस सामने मुझे सिटी भी नजर आ रही है और यहां पर दो रास्ते हैं राइट वाले रास्ता भी बंद हो रहा है ठीक है यानि मुझे यहां से लेफ्ट अपनी गाड़ी को लेकर जाना है वैसे यहां गए इस गेम में कार को लेकर बहुत सारे कंट्रोल दिये गए हैं है ब्रेक हो गया होन है हर एक चीज का कंट्रोल है फिलाल यहां पर इक गैस स्टेशन है इसका मतलब समझ रहे हो हमारी गाड़ी का फ्यूल भी इस गेम में घतम होगा तो जब भी घतम होगा मैं यहां पर भरवान आना पड़ेगा फिलाल मैं जमी लेने जा रहा हूं तो शाह जैसा गाउं है इतना भी पुराना नहीं है खेती बाड़ी वाला नहीं लग रहा ओकेई तो भी पड़ा फट से मैं अपनी कार को यहीं पर खड़े कर देता हूं नहीं या बीच रोड में पार वैसे तो फिलाल मैं कोई यहां पर कोई भी ट्राफिक नजर नहीं आ रहा है फट एक बार को हम लोग अपनी गाड़ी यहां पर पाक करते हैं और जल्दी से बैंक में चलते हैं जमीन किराए पर लेन के लिए लो गाड़ी मैंने ओफनी पाई सही में कार को लेकर बहुत जाधा सीरियसली कंट्रोल जिए गये तो मुझे गाड़ी खड़ी करने से पहले गाड़ी का एंजिन ओफ करने उसकी हैंड़ेक लगानी है पहले से साइड करता हूं मैं अभी-अभी मैं सजी से करऊंगा एंजिन ओफन बेक सब होगा लेट्स को अब जाके चैन की सांस आई है और यह है वो बैंक जहां से मैं जमीन लेने वाला हूं ओके प्रस यह ओल्ड जो की मुझे पर्चेस करने है तो फड़ा फट से one dollar पे करके इसे purchase कर लेते हैं one dollar मैं land खरीदने आया हूं या पारले ची का biscuit खरीदने आया हूं कुछ ज़्यादा सज्थी नहीं मिलके है पता नहीं कहीं यह रेंट पे नहीं हो कार छोड़ो जो भी अब यह में लैंड मिल को यहीं तो एक यहां से लेख मोड़ता हूं और अभी फड़ा फट से अपनी गाड़ी को आगे से राइट मोड के अंदर कर लेते हैं कोई पाकिंग मगारा बनाई है इतना बड़ा बना दिया ओ नाइस यहां पर मैं टेम्प्रेरी पार कर सकता हूं और हां पहले एंजिन करने हैं हैं अब उतरने हैं मेरे को अच्छे से याद रहेगा हर बारी बागी गेम्स में आदत नहीं होती यार ऐसे उतर जाओ काड़ी रुकी रहती है बर इसमें कुछ जादे ही सीन है पाई साब यह तो काफी ज्यादा बड़ा स्टोर है एक्शली पुरा को पुरा वेरा पे चाहिए प्रफ पर यहीं है और दूसरे चीज का नाम भूल गया पता क्या था जीप सा नाम यहां पर काफी सारी चीजिए इधर रखी है जो कि शायते से जब हम कोई बड़ा मशीन मनाएंगे घॉल माइनिंग तब हमें काम आने वाले यही तो होक पैन मैट यह मुझे दो पर्चेस करने थे तो यह भी आड़ हो गए होक पैन पंप नहीं हो पैन नो पंप येस मुझे यह यहां से खरीदना था वन इसको भी आड़ कर लेते कार्ट पर यही तो चीए था होक पैन इस लूइश नहीं में को स्लूइश बॉक्स को यह दा बसा यह भी पर चेस कर लेते हैं मेरे इसाब से सारा का सारा आइटम हो चुका है बाकि बड़ी बड़ी पाइप सो बहुत सारी मशीन यह पर उसका शायद अभी को यूज नहीं है क्योंकि अपने पास उतना पैसा भी नहीं है कि हम लोग इतने बड़ी लेवल की मतलब कुछ पैसा ही नहीं हमारे पास फिलाल अपना समान मुझे तो सामने इन्होंने लाके अपना समान रख दिया अभी यह समान मेरी गाड़ी में लोट करवा दी तो जादा बड़े रहता शायद मुझे खुद करना होगा क्या रोग जो मैं ट्राय करता हूं इसको उठा बाकि यह भी यहां पर रख देते हैं अपने पास अभी दो मैट रखने है और एक बकेट रखनी है फिलाल इसको मैंने उठाया और यह मारी जॉम्प इसको भी आपर रख देते हैं अगर यह सारका सारा समान गाड़ी से लाने पे गिर आना मैं सही बता रहो भाई पटक के जाओंगो दूबारा इसकी दुकान पर क्योंकि मुझे कुछ नहीं बता वही कैसे लोड हो भी रह या पर नहीं मैं तो थोड़ा रियल लाइफ वाला दिमाग लगा के रख दिया वाकि फिलाल अभी जल्दी से अम लोग अपनी गाड़ी में बैठते हैं सबसे पहले एंज आपर एक मस्त रेलवे ट्राक भी गया हुआ है मुझे पहले पता करना चाहिए कि आकरकार वो जो हमने लैंड खरी दिया उसका रास्ता कहां पर जाता यह रास्ता जा रहा है सामने रिवर पार्क करके और हमें आना इधर ओल्ड आर्नॉल्ड पार्स उसके लिए जो रास्त वाला रास्ता है ना इसी पैस की किते तेज़ वीडिय काड़ी पीची सागे हां तभी मुझे इसी ओल्ड रेलवे रोड के साथ साथ अपने उस जमीन पर जाना है जहां पर आज हम लोग माइनिंग करने जा रहे हैं वैसे यार रेलवे ट्रैक पे गाड़ी चलाने का एक अ वाली बात नहीं है फिलाल ये कोई मेरे को गोल्ड माइनिंग के जगा नहीं लग रही क्योंकि अगर ये इतने बड़े लेवल किया ना तो इसदर का सारा गोल्ड ये लोग निकाल चुके उनके ओल्रड़ी नहीं ये ऐसा नहीं हो सकता मुझे पहले देखना होगा कि कौन स को उंदर लेकर चलते हैं और सामने एक बड़ा सा वेराउस बना हुआ है जो कि पता नहीं अपनी किस काम आने वाला है शाहत से हम लोग यहां पर अपना गोल्ड लाके कठा करने वाले हैं लेकिन इतना गोल्ड तोड़ी और गोल्ड ऐसे रखते थोड़ी है वाई से तो च ट्रेलर है सोने वोने के लिए वोगा जो की लाल अभी मैं जल्दी से अपनी गाड़ी यहीं कहीं पर साइड में पार्क कर देता हूं बस बस अरे इसकी तैसी इतने ध्यान से ट्राइब कर रहा हूं फिर भी गाड़ी फिसल के कहीं है कहीं से भीड जा रहे है बस बहुत हो अभी अपनी गाड़ी के हैंड बेकोन और गाड़ी का इंजन ओफ और यह मैं आचुका हम बाहर बाकि यार अब मैं आप लोग को एक बारी यह जो एरिया पूरा दिखाता हूं सामने एकदम बड़े-बड़े माउंटेन नजर आ रहे हैं और दूर-दूर तक कुछ घर बन करता है उसके बाद मुझे होग पैन को सेट अप करना है पहले इतना करते हैं क्योंकि ऐसे ऐसे प्रोसीजर आ रहे हैं कि मैं को समझी नहीं होग पैन मैंने कभी देखा तक नहीं है रियल लाइफ में और आज मैं उसे यूस करने जा रहा हूँ होग पैन डिक साइट इधर बना हुआ है यहीं पर कहीं हमें होग पैन लगाना है हां यह शाथ से ना पानी के आसपास लगेगा इसको क्या सीधा वाटरफॉल में लगा दे नहीं यार नहीं जैसा उसमें बोला है मुझे वहीं करना है इधर एक रस्ता भी खुला वह था ठीक है अभी फड़ा-फड़ है intellectually कैसे मैं अपनी गाड़ी पे से होग पैन उतार के ळाता हूं और जल्दी से हम वोग इसको यहा परिला किसे करने वाला है और स्चाम लूग गोल्ड किस तरीके से माइन कर सकते हैं म Corinthians में मिने में भी क्या है है iauता बड़ा कुछ दिकी नहीं रहं तो नहीं क्योंकि उसके उपर दो मैट लगाने होंगे, पता नहीं यह जो मैट है, यह किस तरीके से यहाँ पर काम करने वाले हैं, फिलाल जैसा ऐसा है हमें सेट अप में लिखा गया है, जल्दे अलदी करते हैं, जब यह पता चलेगा कि आकरकार इसके यूज से किस तरीके से गोल्ड माइन हो में तो ऐसी लग रहा है क्योंकि इसके उपर ने चोटा सा फिल्टर टाइप कुछ बना हुआ है जो कि शायद से जो डर्ट में बड़े-बड़े कंकर आ जाते हैं उन्हें रोकेगा तो अभी फिलाल मैंने इसका सेट अप कर दिया है अब मुझे देखना होगा कि इसके बाद मुझे क्या करना है यहां पर लिखाए यूज शवल टू फिल दा होक पैन विद डर्ट जैसा कि मैंने का था कि शायद से में मिट्टी भरनी होगी बट अपने पास शवल का ओ भाई अपने पास तो काफी सारे टूल सा मैंने तनी देर से स्क्रोल ही नहीं करा था स्क्रूड के पास की डर्ट नहीं कर सकते बैक साइड में जितनी डर्ट है वो मुझे सारी की सारी करने है फिलाल अभी जल्दी से मेरे को इसके अंदर बढ़ते जाने हैं यह 22% कंप्लीट हो गया है शायद से मुझे 100% कंप्लीट करना है और फिर इसको हमें पूरा फिल्टर करना है फ पता नहीं है सब कुछ कैसे होने वाला है फिलाल जैसा ऐसा हमें कहा गया हम लोग करते चाहते हैं देखते हैं क्या सीन होता है बागी मैंने बहुत सारी डर्ट इसमें लाक के भर दिया 78% यह कंप्लीट हो चुका है 100 भी बढ़ जाए हो यू आर लखी मुझे मुझे काई से गोल नगेट मिला नाइस कीपिट लेट्स को के 20 ग्राम का गोल नगेट है यह के ग्राम भी पता चल जाए है जल्दी ठीक है अभी तो क्योंकि मिटी थी पिलार इसके बाद मुझे क्या करना है अभी मुझे से वाश करना है वो उस दर्ट इंदा होग पैन ओके तो भी मैं ले जाए के उस पर डाल दिवा यह लागी स्कैम कि मैंने यह से पानी डाला हो ना वाव कि किस तरीके से एक ताम मस्त वास हो रहा है यहां पर काफी सारे पत्थर निकल के चले गए और पता है मुझे इसमें से कोई गोल्ड तो नजर नहीं आ रहा बट अगर आप ध्यान से और शार से डर्ट और कम हो जाएगा और फढ़ा फट से भी इसको पूरा वाश करते हैं और देखते हैं इसके बाद हमें गोल्ड जो 20 ग्राम मिला था वह इसमें से कैसे एक्स्ट्रैक कर सकते हैं सारी के सारी डर्ट वास हो चुकिया बकिट को साइट फैको और इसके बाद यह दिखो मैट जैसे इसमें लगाया थे बलू थे बड़ा यह काफी जादा गंदे हो चुकी है तो इसके बाद मुझे इन मैट को वाश करना था नाइस तो बहु बकिट को मैं पानी में भर के लाता हूं यहां पानी गिर गया गया एक सेकिन उग जाओ पानी गिरा है कि न चोटे चोटे वह सारे के सारे पानी में आ जाएं इतना करने के बाद मुझे समय को यह वाफ लगा थे इसको इस फटा-बवाइस का यह लिए नजरनी ग讲 रहा पानी मुछा अब नहीं कुछ बहा ही है यह यह बाग वही में चलकर देख स्टैप हैं तो का अभी यह गोड़ तो मुझे ओहोँ अभी मुझे टाइप से नहीं सारा पानी चानना है चानना है या फिर इसमें से जो स्टोन्स है उन्हें कुछ तो करना है उसे पहले लेकर आते हैं तभी आगे काम समझ आने वाला है यही वाले तेंट के अंदर उसमें दिखाया था कि वो पड़े होंगे य मैं तो चले जाएगा इसको इसके अंदर डालता हूं नहीं यार एक बार में एक ही चीज में अपने साथ लेकर जा सकता हूं तो फड़ा फट से बिग बावल कर लेकर चलते हैं और अभी मुझे इसके अंदर एक टाइप से ना पूरा का पूरा स्कैनिंग करनी होगी कि गो पता नहीं इसका नाम है फिलाल यह प्लेट ही है मैं तो इसके बोलने वाला हूं चाहिए इसका कोई बी नाम हो अभी जल्दी से लेकर चलते हैं और इसको भी यहां पर रखते हैं तो अभी मुझे फड़ा-फट से इस बकिट को उठाना है और इसका पानी इस प्लेट में और वापिस इसको जमीन पर रख देना है और इसके अदर अभी भी थोड़ा पहुत पानी बचा हुआ है जो कि गिर गया ओ नहीं गिरा शायद पत्थर का पानी है पत्थर का पानी क्या वोल रहा हूं यारे फिलाल हाँ अभी मैं इस प्लेट को इस बड़े वाल में लेकर अगरा आ चुका हूं और शायद से अभी मुझे सारे अडर्ट को वॉस्ट करना इसमें डाल के आवे विल्कुल जहीं गहा रहा हूं यहांपर पानी आ चुका है बाकि यह आप दर्ट को वाश कर दो बीच में जो चमकता वह नजार आ रहा है शायद से वही गोल्ड नगेट है नाइस मुझे गोल्ड नगेट मिल चुका है बट मुझे यह नहीं समझा रहा कि मैं इसे कलेक कैसे करने वाला हूं और यह जो बाकी डर्ट है यह वाश नहीं हो रही है मतलब यह जो नगेट था ना इसके ओपर भी डर्ट चिप की हुई थी मैंने से वाश कर दिया है पर कलेक कैसे करना है पता नहीं तो यहां पर इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा कंट्रोल साइज को राइट लेफ्ट और टिल्ट करने के बाकी शिफ्ट के थू मैं पिकिंग मोड पर आकर इस गोल्ड को कलेक कर सकता हूं लेट्स को हमें गोल्ड लगेट मिल चुका है बाकी अभी इसका कोई काम नहीं है तो शायद से मुझे सारी की सारी डर्ट को इसके अंदर पलट देना चाहिए ओके ओके तो मैं इसे टिल्ट करके शायद सारा पलट सकता हूं अभी तुम्हारा भाई गोल्ड माइन करना शायद अच्छे से सीख चुका है क्योंकि हमने थोड़ा सा गोल्ड नगेट माइन करके कलेक कर लिया है खेर अभी सब हो गया फड़ा फट से काम करते हैं इस प्लेट को अभी मैं वापिस से नीचे रख देता हूं क्योंकि मुझे थोड़ा सा और गोल्ड लेकर आना होगा वैसे और गोल्ड क्यों अभी तो इसके इंदर थोड़ा बहुत पानी और बचाता ना इसको भी इसके साथ और वाश करके देखता हूं क्या पता कोई और स्टोन देखने में ऐसा लग रहा हूं इस डर्ट की वजासे बट एक गोल्ड नगेट हो बटा होता तो अभी तक वाश हो जाता और हमें दिख जाता फिलाल अभी सब कुछ हो चुका है इसको मैं नीचे रखता हूं और अभी तो ये सिर्फ जरा सा गोल्ड आया अपने पास 20.960 ग्राम गोल्ड है मुझे इस नाइम पर बहुत सारा गोल्ड इकठा करना होगा तो अभी मैं क्या करने वाला हूं जितनी जब तक रात नहीं जाती न तब तक मैं या पर इसके अंदर मिट्टी डालूंगा और इन इसके उपर 45-45% लिखकर आ रहा है ऐसा इसले क्योंकि मैं इनको वाश ही नहीं कर रहा हूं जब यह पूरी 100% गंदे हो जाएंगे जब इसके अंदर बहुत सारी मिट्टी या फिर बहुत सारा गोल्ड नगेट्स अटक जाएगा तब ही मैं इनको वाश करने वाला हूं बा कि हां हेंडड होने के बाद ही इसको मैं अच्छो से स्कैन करके वाश करूँ है गाइस अभी ना काम करते करते काफी जादा रात हो चुकी है और फाइनिली मैंने मैट को पूरा का पूरा गंदा कर दिया है इसमें 100% स्टफ अटक चुका है अब चाहे वो मिट्टी हो चाहे वो गोल्ड हो वैसे बहुत सारा गोल्ड भी मुझे एक ही बार में मिलने वाला है मैं 100% शूर हूँ क्योंकि जब मैं डर्ट कलेक्ट कर रहा था तो वहां पर बार बारी नोडिफिकेशन आ रहा था कि इस बारी मुझे गोल्ड मिला है फिलाल अभी यहां पर काफी अंधेर हो गया इसके अंदर पानी भरते हैं और मुझे थोड़ा सा रोशनी वाले एरिया पर लजा के रखना ह होगा अपना यह जो पैन है यह भी लाते हैं और इस बकिट के अंदर मुझे पानी बरना है और अभी मैं इसको यहां पर रख देता हूं और बकिट में इसले बरना है क्यों अभी गिर मत यारी बार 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 गिर जाते है ठीक है तो भी फड़ा फट से मैं अपना यह वाल में वाश करना है मतलब उसमें ले आकर स्कैन करना है तो यह दोनों मैट अभी मैंने वाश कर दी है अपने पास बहुत सारा गोल्ड समल्लों आ चुका है मैं बस अब कोई ऐसी गड़बन ना हो कि गोल्ड गिर जाया कुछ हो जाए बाकि इसको रखो इसको संभाल के रखना अब है सारा गोल्ड अभी इसके अंदर है क्योंकि यह पल्टी तो पता नहीं क्या ही हो जाएगा कर पहले पल्टी तब तो कुछ हुआ नहीं था बाकि अभी इसको मैं इसको मैं इसको प्लाट देता हूं वह भाई इस बार ही थोड़ी जादा मिट्टी आई आई गया पता अभी तो बचा होगा ना पानी तो फड़ा फट से मैं सारे के सारे गोल्ड नगेट उठाता हूं यह वाले को ठाया पिन के थूँप के थूप पता नहीं क्या बॉटल है एकदम मस्त है इसमें शाहते कोई भी नगेट नहीं बचा तो अभी मुझे इसको शाहते देना चाह एक गोल्ड नगेट भी वेस्त जाए फिलाल ऐसे नहीं होता अगर वास एक ही बार में दिख जाता है अदर्वाइस कितना भी घुमालो भाई नहीं दिखता तो फड़ा फट से इसको हम लोग फैक्ट देते हैं चल तेरी पूरा निकल अभी बकिट में थोड़ा सा और बच देता हूं ओके तो मैंने अभी काफी सारे गोल्ड नगेट कर ली हैं फिलाल अभी मैं जल्दी से चलके एपनी वैन में सो जाता हूं अगला डे हो चुका है और अभी ना मुझे जल्दी से चलना होगा अपने टेंट में क्योंकि यहां पर एक टाब रखा हूँ है जिस टा बार्स के टिर्चा का बटन लुद नगेट नहीं तो फिर गोल्ड बार्स मुझे यहां पर कैसे मिलने वाले हैं इपने पास गौल्ड का चूरा है और बैंक वाले गोल्ड बार करीदना चाहते हैं यहां पर बल, आभी मैं समझ गया तो अभी इन गोल्ड के चूरों को मैं गोल्ड बार में convert करवाने के लिए Blacksmith के पास जाना होगा फिलाल जल्दी से गाड़ी स्टार्ट करते है Blacksmith का जो जगह है मतलब shop है वो city में है तो अभी फड़ा फट से मैं अपनी गाड़ी को फुल स्पीड में भगा कर वहीं पर जाने वाला हूँ तो अभी इपनी गाड़ी को मैं भगाता हुआ पहुचने वाला हूँ सीधा Blacksmith की shop पे शायद से यही है उसकी shop लेट्स को फड़ा फट से पनी गाड़ी हम लोग यहां पर पाक करते हैं और जल्दी से चलते हैं वो वेट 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 मैं गाड़ी का एंजिन ओफ करना बो अभी अच्छे से याद रहेगा ठीक है अभी चलते हैं सीधा Blacksmith के shop में और यहां पर मुझे smelting करवानी ह इसको पिगला के जोड़ना है और 272.89 ग्राम हमार पास गोल था यह इसको फड़ा पट से smelting पर लगा दो इसको फड़ा पट से smelting पर लगा दो इसको फड़ा पर ब्लाक्समित विल इसमेल्ट यू अ गोल बारी या टाइम लेगा कहर असलियत में भी बहुत ज़दा टा मुझे शायद से वापस अभी अपने होटेल में जाना होगा वो यहां से जादा दूर भी नहीं है पास में है कह रहे हैं पर थर्टीन आर्स खड़े रहने से बढ़े हैं वहां पर जाकर सोएंगे थर्टीन आर्स स्किप हो जाएंगे यार अपनी गाड़ी में ज्यादा फ आप लग जाना यार अलका सा तो मोट क्या यार अब गाड़ी लग से आगे बहुत ज्यादा ही गलत सीन हो रहा है ठीक है एक से अबे तेरी यसी की तर्सी गाड़ी आगे करनी थी हैंड ब्रेक अटागे पीछे आगे बास अभी इसमें फूल भर जाना चाहिए इतनी भी ज फ्री में पता नहीं क्या जो भी ओए ठीक है अपनी गाड़ी में फ्यूल आया कि नहीं मैं पहले वुद ओ नाइस फ्यूल आगया बर चाहते पैसे भी निगटे ठीक है जो भी आच्छे के लिए हुआ फड़ा फट से चलते हैं होटल पर ओके तो यह मैं अपनी गाड़ी पर होटेल पर फड़ा फट से पाउच चुत कहूं साइड में पनी गाड़ी को पार्क कर देते हैं और गाड़ी से बाहर निकलते हैं एंजन वगारा सब ओफ कर दिया है लेट्सको इसको भी बंद करो अभी जलती जलती है होटेल में सोनी के लिए भाई अभी फड़ा फट से कर लगे पहले यहां से गया फिर यहां पर वापिस आया फिर इसका दुबारा इंजन भी ओफ करो इसका इंजन पर्मेंटी ओफ हो जाए फिलाल अभी सो जाते हैं पंदरा बीस घंटों के लिए अराम से ओकी गाइस दुबारा से गॉड मॉर्णिंग अभी मैं सो खर लेट्स को मैं वापिस से आ चुका हूं ब्लाक स्मित पर जल्दी से गाड़ी से बाहर निकलते हैं और इससे बात करते हैं हमारे गोल्ड की अभे गोल्ड देखे गया तो गोल्ड का अता पता ही नहीं है कुछ अपने मिल गया या फिर स्मेल दा गोल्ड अभी एक सेगिन ओ अगया भाई गोल्ड वाँ पर कोई ओप्शन ही नहीं कलेक करने का मेरे को लगा बंदे को थोड़ा सा गोल्ड के मिला दुकान बंद करके गोल्ड लेके भाग गया पर ऐसा सी इनी है हां तो भी मुझे गोल्ड का बिस्किट मिल चुका है और यह किता चादा मस्त लग रहे हो इसको पोकेट में डाल लेते हैं बट ठीक है में इस गेम के रूल के साब से चलना होगा बाकि बैंक यहां से ज्यादा दूर नहीं है और अभी मैं काफी ज्यादा एक्साइटीर हूं यह लेकर कि आखिर यह बैंक इस गुल्ड बार को हमारी कल मतलब एक दिन की महनत को कि इतने रुपे में खरीदने वाला है अभी फिलाल में बाहर निकलता हूं इसको उठाल इसको उठाल इसको चोटा पकड में भी नहीं आ रहा थेख है अभी जल्दी सम्लों चलतें अंदर बैंक के पास मैं बैंक भी एक्सस नहीं कर पा रहा हूं इसको नीचे फैक ना भी बहुत ज्यादा पैसा हो चुका है गोल वार हमने बेच दिया है और अब तो बस वाई ऐसा लग रहा है कि जैसे अब बस गाड़ी आने वाली इतना ज्यादा पैसा हो गया वाई डीलर्शिप खोलो इदर सारी गाड़ी खरी देंगे क्योंकि गोल्ड माइनिक इतनी ज् इतना ही आई होप आपको यह वाली वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी अच्छी लगी हो तो फड़ा फट से स्वीडियो को जाके लाइक करना है इस वीडियो पर इम करते हैं 6 लाक लाइक के लिए बाकी हाँ गाइस अभी यह था अपना फरस्ट जाहां आमने लेबर व चैनल को सब्सक्राइब कर देना वाकिया आज किस वीडियो में इतना ही मिल अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइए